America में Donald Trump जो वहाँ के Presidential Candidate हैं रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से, भाई उन पर एक असैसिनेशन अटेम्प्ट हुआ। गोली Trump के ना कान को छूती हुई निकल गई, Trump के सर में भी लग सकती थी, बट फॉर्चुनेटली वो बच गए। एंड इस इंसिडेंट के एकदम बाद बिटकॉइन में सर्ज आया एंड बिटकॉइन अराउंड तीन से चार परसेंट बढ़ गया, ओवरऑल पाँच छः परसेंट बढ़ा है। साठ हज़ार डॉलर्स को दोबारा से बिटकॉइन ने क्रॉस किया। अब Trump पर हुए इस Attack का ना बिटकॉइन के बढ़ने से क्या कनेक्शन है, इसे समझने की कोशिश करते हैं। सो, इस इंसिडेंट के बाद एज पर रिपोर्टस Trump के इलेक्ट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए, सेंटिमेंट Trump के साथ है। आप ये जानते ही हैं कि Trump Crypto में इन्वेस्टेड हैं, वो ये क्लियर कर चुके हैं। Trump ने ये भी कहा है कि भाई अगर वो इलेक्ट होते हैं ना, प्रेसिडेंट बनते हैं यूएस में, तो वो यूएस के क्रिप्टो प्रेसिडेंट होंगे, मतलब वो कह चुके हैं ये सब चीज़ें। अभी सत्ताईस जुलाई को बिटकॉइन कॉन्फ्रेंस होगी यूएस में, दुनिया की सबसे बड़ी बिटकॉइन कॉन्फ्रेंस है। Trump उसमें एज अ स्पीकर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। भाई Trump की स्पीच होगी बिटकॉइन कॉन्फ्रेंस पे अराउंड आधे घंटे की, तीस तीस मिनट की। सो वो दिन भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा क्रिप्टो वालों के लिए, आप भी देखना उसको। बिकॉज Trump Crypto में डोनेशन एक्सेप्ट कर रहे हैं क्रिप्टो माइनिंग को लेकर ना। Trump ने कहा था अभी कि भाई वो ये चाहते हैं कि जितने भी बिटकॉइन अब माइन होने बचे हैं उनको यूएस में माइन होना चाहिए। ऑल्सो Trump ने यह भी कहा था पिछले महीने कि यूएस में बिटकॉइन को जितना प्रेस किया जा रहा है उससे उससे चाइना और रशिया को ही फायदा हो रहा है। सो हर तरफ से बिटकॉइन के सपोर्ट में Trump है। एंड अब सेंटिमेंट ऐसे है कि यूएस में अब लोगों को लग रहा है कि Trump Presidential Candidate मतलब बन जाए, जीत जाएंगे, प्रेसिडेंट बन जाएंगे, उनके चांसेस काफ़ी इंप्रूव हो गए। एंड जब सेंटिमेंट Trump के फेवर में शिफ्ट हो रहे हैं तो बिटकॉइन का प्राइस ऑफ कोर्स मतलब बढ़ गया। एंड अगर Trump यूएस में प्रेसिडेंट बन जाते हैं तो क्रिप्टो वर्ल्ड के लिए बड़ा पॉजिटिव चेंज होगा। आप देखो यूएस में जो क्रिप्टो कम्युनिटी है ना, वो Trump को पूरी तरह Favour कर रही है। उनको लगता है कि भाई Trump ही क्रिप्टो को आगे ले जा सकते हैं, वो एक चारा है क्रिप्टो को वही आगे उठा सकते हैं यूएस में। बिकॉज बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ना क्रिप्टो को ब्लॉक कर रखा है, मतलब ब्लॉक कर रखा था। अभी तो ये लोग भी थोड़ा सपोर्ट में आ गए हैं जब से Trump ने ना ओपनली क्रिप्टो को सपोर्ट करने लग किया है, ऐसे बयान आ गए उनके सामने, तब से बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है ना वो भी क्रिप्टो को लेकर थोड़ा ढीला सा पड़ा है। बट यूएस में चीज़ आई थिंक अब इस लेवल पे पहुंच गई है कि बाइडन का तो लग रहा है कि वो Presidential Candidate ना विड्रॉ कर लेंगे अपना, इतना प्रेशर उन पे आ गया है। एंड कमला हैरिस जो है वहाँ पे, वो यूएस की जो वाइस प्रेसिडेंट है, वो डेमोक्रेट कैंडिडेट वो हो सकती है। मतलब ये इंसिडेंट तो बड़ा बुरा था, मतलब जो असैसिनेशन अटैम्प्ट था Trump पे, बट इसके बाद ना Trump के चांसेस इसने बूस्ट कर दिए एंड इसी वजह से बिटकॉइन की जो प्राइसेस है वो बढ़े। इसमें एक बात ये भी आती है कि Trump अगर जीत जाते हैं तो नवंबर में इलेक्शंस होने हैं वहाँ पे, नवंबर में अगर वो जीत जाते हैं, अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर, मतलब चार महीने आप मान लो, चार महीने बचे हैं, इन चार महीनों में जैसे Trump के चांसेस इंक्रीज होंगे वैसे वैसे हम क्रिप्टो मार्केट में भी सर्ज देख सकते हैं। एंड नवंबर में एक और बात होनी है, एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि हाविंग के अराउंड पाँच छः महीने के बाद बिटकॉइन का एक ऐसा फेज़ आता है जिसको आप बुल रन कह सकते हो, जो बुल रन होता है तब स्टार्ट होता है, मतलब हाविंग के एकदम बाद से बुल रन स्टार्ट नहीं होता, उसके पाँच छः महीने के बाद ये फेज़ आता है। तो इसके सपोर्ट में एक्सपर्ट जो है वो हिस्टोरिकल डेटा भी दे रहे हैं। सो नवंबर में दोनों इवेंट्स अगर कंबाइन होते हैं तो एक तरफ Trump जीत जा रहे हैं भाई, अगर जीत गए तो, और फिर ये बुल रन वाला फेज़ अगर आ गया तो क्रिप्टो के लिए ना फिर से एक अच्छा वक्त जो है वो शुरू हो जाएगा। सो there are chances कि Donald Trump Crypto के अच्छे दिन वापस लेके आ जाए। एंड अगर यूएस क्रिप्टो से रिलेटेड कुछ भी पॉलिसी चेंज करता है, वहाँ पे कुछ भी शिफ्ट होता है क्रिप्टो से रिलेटेड, तो यार ये उसका जो इम्पैक्ट है ना वो दूसरे देशों में बढ़ेगा।
I won't say कि बहुत ज़्यादा कुछ पड़ेगा, बहुत ज़्यादा कुछ चेंज हो जाएगा, बट स्टिल कुछ तो इम्पैक्ट पड़ेगा। एंड हो सकता है कि इंडिया में भी आ, कुछ क्रिप्टो से रिलेटेड कुछ बड़े स्टेप, कुछ पॉजिटिव स्टेप्स हमें देखने को मिले। इस पर एक्सपर्ट्स का क्या कहना है ये भी जान लेते हैं। बिटिन फाउंडर काशिफ रजा से बात करते हैं। काशिफ भाई, Trump के चांसेस जो है वो इंप्रूव हो गए, ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं। यूएस में बिटकॉइन भी बढ़ गया है, यूएस Presidential Election में चांसेस उनके बढ़ रहे हैं एंड Trump यूएस के प्रेसिडेंट अगर बनते हैं तो क्रिप्टो के लिए बड़ा अच्छा होगा, क्या कहेंगे, ऐसा कहा जा रहा है?
मैसिव मैसिव चेंज आएगा, क्योंकि अगर बाइडन नहीं आता है, Trump आता है, तो क्रिप्टो इकोसिस्टम तो बहुत फ्लरिश करने वाला है, क्योंकि Trump की खुद की एनएफटी कलेक्शन है, इमेजिन। और Trump के पास तरह तरह के कॉइन्स हैं, मतलब उसकी टोटल नेटवर्थ क्रिप्टो में बहुत अच्छी है, जो पब्लिकली अवेलेबल है इंफॉर्मेशन, क्योंकि सब चीज़ें ऑन चेन है। काफ़ी सारे लोग उसे एयर ड्रॉप भी करते रहते हैं। और मतलब Donald Trump ने एनएफटीज को लेके अपनी you know collection को उसने बहुत प्रमोट भी किया। Trump के पास इथेरियम भी है। तो मुझे ऐसा लगता है कि Donald Trump के राज में क्रिप्टो फ्लरिश करेगा, क्योंकि वो जब एसईसी का जो कमिश्नर है उसको उसी को अपॉइंट करेगा जो प्रो क्रिप्टो हो। तो
तो काशिफ भाई, Trump कैसी चीज़ों को वहाँ बदलेंगे यूएस में क्रिप्टो से रिलेटेड? कॉज यूएस की अपनी पॉलिसी है यार क्रिप्टो पे, सो क्या इतना आसान होगा Trump के लिए सब कुछ बदल देना?
देखिए, Trump Trump गेम को समझ गया है। Trump ने ये बोला है कि वो क्रिप्टो को कभी भी एज अ लीगल टेंडर नहीं होने देगा और वो डॉलर की सुप्रीमेसी को कभी ख़त्म नहीं होने देगा, क्योंकि America तब तक ही सुप्रीम लीडर है जब तक डॉलर एग्जिस्टेंस में। डॉलर ही जो है वो यूएस को शक्ति प्रदान करता है। डॉलर को ख़त्म कर दो, America को ख़त्म कर दिया। तो वो ये कह रहा है कि कभी भी क्रिप्टो को मैं एज अ लीगल टेंडर या मोड ऑफ पेमेंट कभी भी America में उसे होने नहीं दूंगा। वो कह रहा है कि जो इनोवेशन है उसके अलावा, चाहे वो स्टोर ऑफ वैल्यू में लोग क्रिप्टो को लेने लेना चाहते हैं, लेके रखना चाहते हैं, ईटीएफ्स लेना चाहते हैं, क्रिप्टो के ऊपर कि क्योंकि एक एसेट है तो उसको आप लेंडिंग और बोरोइंग के रूप में भी यूज़ करना चाहता है अगर कोई you know banks अगर उसको कस्टोडियन बनना चाहते हैं, तो जो भी क्रिप्टो के अराउंड जो बिजनेसेस हैं उसके वो अगेंस्ट नहीं है। लेकिन क्रिप्टो से कोई ये सोचे कि मैं ब्रेड खरीद लूंगा या मैं इम्पोर्ट एक्सपोर्ट में यूज कर लूंगा, तो वो गलत है।
okay.
प्लस वो स्टेबल कॉइन्स के रेगुलेशन के बहुत स्ट्रिक्ट रेगुलेशन के उसमें है मूड में। तो Trump की इंटेंट सिर्फ ये है कि वो डॉलर को गिरने नहीं देगा, लेकिन डॉलर के को उसके अलावा अगर जो नॉन थ्रेटनिंग एस्पेक्ट्स हैं क्रिप्टो के, उनके अगेंस्ट नहीं है वो।